संपा चक में तीन कठे का प्लोट बिक्री के लिए लालू राबडी द्वार में आज हम प्लोट देखेंगे ये देखिए ये रास्ता हो गया और इसी से हम लोग को अंदर जाना है नमस्कार मेरा नाम है आरे भूशन और आज हम लोग प्रोपटी देखने के लिए आये हुए हैं ये संपा चक का एरिया हो गया और ये हम लोग प्लोट पे पहुँच गया ये सामने जो दरवाजा लगा हुआ है जो रेट कलर का दिख रहा है गेट लगा हुआ यहीं प्लोट है और ये अप्रोक्स प्लोट जो है तीन कठे का है फुल नापी से आपको ये पुरा प्लोट यहां से लेके पीछे तक जो दिवाल दिख रहा है आपको वहां तक प्लोट है अप्रोक्स यहां पे रोड जो है यहां ये पैन है पैन के बाद ये प्लोट है ये जो दिख रह गया पतना जो बाइपास वो अप्रोक्स अढ़ाई से 3 किलो मेटर के राउंट करीब करीब ये अंदर आने के बाद ही ये प्लॉट है ये देखिए यहां का ये लोकेशन हो गया ये शामने का और इस जगह का अस्थान का नाम जो है सोहगी है और सोहगी ये आगे एक मंदिर ह मंदिर के पास में ही ये प्लॉट है ये देखिए ये साइट से एक रास्ता है अभी हम लोग चल के आगे देखते हैं कि इसका क्या है किस तब प्लॉट जो है थोड़ा बहुत लगता है कि बालू भी ये भरवाय है ये पूरब फेस का ये प्लॉट है और इसका प्राइस ज और जो लैंडलोड है वो टोटल एक साथ ही बेचेंगे जिनको अगर कठा वाइस कठा चाहिए तो इसमें पॉस्यूबल नहीं है ठीक है टोटल प्रोपेटी एक ही साथ वो बेचेंगे लोकेशन बाइस रेट बढ़िया है बाकी यहां पे उतना हाई क्लास सोसाइटी नहीं है मेडियम क्लास सोसाइटी के लिए या इन्वेस्मेंट करके ये छोड़ सकते है ठीक है इसका फ्रेंट जो है अप्रोक्स 40 से 45 फिट के करीब करीब आएगा लमसम चुकि पानी लग तो नापने में थोड़ा परिशानी हो रही थी तो अलमसम मुझे लगता है कि 40 से 45 फिट का ये है थोड़ा सा लगता है कि वहां पे बालू भी गिरवा है और इसके पीछे से दो प्लॉट के बाद पीच रोड है जो आई थिंक पर्सा चली जाती है पर्शा में जाके मिल ज बहुत धन्यवाद मिलते हैं बहुत चल नए वीडियो में जैहिन